हेलो फ्रेंड, मैं हूं निक और आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। सो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले ZIMBABWE A versus South Africa A के बीच जो फोर्थ ओडीआई मैच होने वाला है, इसका Dream 11 टीम का। सो फ्रेंड, Dream 11 Team देखने से पहले आइए दोनों ही टीमों का प्लेयर्स स्टैट देख लेते हैं, pitch report के बारे में बात कर लेते हैं, उसके बाद Dream 11 Team देखेंगे। तो यहाँ पे हम लोग सबसे पहले बात करने वाले जिम्बाब्वे टीम के प्लेयर्स स्टैट का। तो बात किया जाए यहाँ से चिबाबा का, तो देखिए चिबाबा बहुत अच्छे फॉर्म में चल रहा है और पिछला तीन मैच में से दो मैच में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया है और ख़ास करके लास्ट मैच में 85 रन not out बना के आ रहा है। और पिछला मैच मैं बता दूं जिम्बाब्वे ए टीम जीत कर भी आ रही है। सो यहाँ से चिबाबा को आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा, बहुत अच्छे फॉर्म में चल रहा है। और बात किया जाए मारूमन्नी का, तो पिछले मैच से विकेट कीपिंग मारूमन्नी ही कर रहे क्योंकि मुटुम्बामी उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर पा रहे थे और मुटुम्बामी को इस वजह से पिछले मैच में ड्रॉप भी किया गया। सो पिछले मैच से मुटुम मारूमनी विकेट कीपिंग कर रहे और इस मैच में भी करने वाले हैं और बहुत अच्छे फॉर्म में भी आप देख सकते हैं। इन्होंने फर्स्ट दो मैच में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया था। फर्स्ट मैच में 82 रन, सेकेंड मैच में इन्होंने 48 रनों की बहुत ही अच्छी पारी खेली थी। सो यहाँ से मारूमन्नी को जरूर अपनी टीम में रखें। लास्ट मैच में उतना बड़ी पारी तो नहीं खेल पाए, लेकिन प्लेयर देखिए बहुत ज़बरदस्त है और क्षमता इसके अंदर है कि ये बड़ी पारी खेल सकता है फ्रेंड्स। तो यहाँ से इसी वजह से मैं बोलूँगा मारूमन्नी को आप जरूर अपनी टीम में रखें। मूसा कंडा को मैंने पिछले वीडियो में ही आपको बोल दिया था कि नहीं खेलेगा क्योंकि परफॉर्मेंस उतना कुछ खास नहीं रहा था फ्रेंड पहले दो मैच में, इसी वजह से थर्ड मैच में इनको ड्रॉप किया गया और इस मैच में भी मूसा कंडा नहीं खेलने वाला है। सो मूसा कंडा को गलती से भी अपनी टीम में मत लीजिएगा। मायर बहुत अच्छे फॉर्म में, मायर को जरूर अपनी टीम में रखे। फर्स्ट मैच में 96 रन, सेकंड मैच में सेवेंटी रनों की इन्होंने बहुत अच्छी पारी खेली। थर्ड मैच में बल्ला तो नहीं चला लेकिन गेंदबाजी में कमाल का परफॉर्मेंस किया यार और तीन विकेट लेकर आ रहा है। सो यहाँ से डी मायर को आप जरूर अपनी टीम में रखिए, बहुत ज़बरदस्त प्लेयर है। पिछले मैच में हमारे टीम का वाइस कैप्टन भी था और ज़बरदस्त परफॉर्मेंस रहा था। सो यहाँ से डी मायर को आप जरूर अपनी टीम में रखें। आर कैया को छोड़ सकते हैं, उतना कुछ खास प्लेयर नहीं है। मोटुम्बामी नहीं खेलेगा, गलती से भी मोटुम्बामी को अपनी टीम में मत रखिएगा। सुम्बा आपको खेलते हुए दिखाई दे देगा। पिछले तीन मैच में दो मैच में ठीक ही ठाक परफॉर्मेंस रहा है। फर्स्ट मैच में तीस रन और अभी जो लास्ट मैच खेल कर आ रहा है वहाँ पे पचास रन बना के आ रहा है। नंबर पाँच पे आपको बैटिंग करते हुए दिखाई दे देगा, अगर आप ट्राई करना चाहें तो कर सकते हैं। जोंगवे को छोड़ सकते हैं, कुछ खास प्लेयर नहीं है और परफॉर्मेंस भी देखा जाए तो सिर्फ एक मैच को छोड़ दिया जाए तो दो मैच में फ्लॉप रहा है, तीन मैच में से दो मैच में फ्लॉप रहा है। सो यहाँ से जोंगवे को छोड़ सकते हैं। एंडी लोबो को भी छोड़ दीजिए, इनका परफॉर्मेंस भी उतना कुछ खास रहा नहीं है। मुफुज्जा का बात किया तो लेना चाहे तो ले सकते हैं, लेकिन पिछला दो मैच से उतना कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं किए। पिछले दो मैच में सिर्फ एक ही विकेट ले पाए हैं। सो इसी वजह से मैं तो फिलहाल मुफुज्जा को अपने टीम में नहीं लेने वाला हूँ। चटारा बॉलिंग अच्छा कर रहा है, चटारा को आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा। पिछले दो मैच में तीन विकेट ले चुका है। सो ऐसे चटारा को जरूर अपनी टीम में रखें। चिभांगा नहीं खेलेगा, पिछले वीडियो में भी मैंने आपको बोल ही दिया था और आपको पता है पिछले मैच में चिभांगा नहीं खेला है और इस मैच में भी चिभांगा नहीं खेलने वाला है। सो चिभांगा को मत लीजिएगा।
वही बात किया जाए से बीचारी का, तो बीचारी खेलते हुए दिखाई दे रहा है लेकिन बिल्कुल भी फॉर्म में नज़र नहीं आ रहा है। सो इसी वजह से बीचारी को फिलहाल अपनी टीम में नहीं रखेंगे। और यहाँ से नयाची का बात किया तो अगर आप लेना चाहें तो नयाची को ले सकते हैं, बॉलर ठीक ठाक है, पिछले मैच में दो विकेट लेकर भी आ रहे हैं। आइए अब बात कर लेते हैं यहाँ से साउथ अफ्रीका ए टीम के प्लेयर्स का। तो यहाँ से जे मलान का बात किया जाए तो मुझे समझ में नहीं आ रहा पिछले मैच में जे मलान को क्यों नहीं खिलाया गया। फर्स्ट दो मैच देखिए साउथ अफ्रीका टीम विन कर गई है और मुझे लगता है कि साउथ अफ्रीका टीम थोड़ा सा ओवर कॉन्फिडेंट हो गई पिछले मैच में और अपने जो मेन मेन प्लेयर थे जैसे जे मलान हो गया, मुथुसामी हो गया, ऐसे प्लेयर जो बहुत अच्छे फॉर्म में चल रहे थे इनको मतलब रेस्ट करवा दी पिछले मैच में और यही नतीजा रहा कि साउथ अफ्रीका टीम पिछले मैच में हार गई बहुत बुरी तरह से जिम्बाब्वे के अगेंस्ट। पिछले मैच में देखिए जे मलान नहीं खेले थे और ये चार मैच का सीरीज है, अभी भी साउथ अफ्रीका टीम इस सीरीज को विन नहीं की है और अगर ये मैच साउथ अफ्रीका हारती है तो सीरीज मतलब ड्रॉ हो जाएगा फ्रेंड, और अगर जीतती है तब सीरीज को विन करेगी। सो मुझे लगता है इस मैच में मे बी जे मलान आपको खेलते हुए दिखाई दे सकते हैं क्योंकि ये इंपॉर्टेंट मैच है, डिसाइडिंग मैच है। अगर ये मैच जीतेगी साउथ अफ्रीका टीम तभी इस सीरीज को विन कर पाएगी, वरना ड्रॉ हो जाएगा ये सीरीज। इसी वजह से मुझे लगता है जे मलान को इस मैच में केसिल के जगह पे, जो पिछले मैच में जे मलान के जगह पे खेला था केसिल, उसके जगह पे जे मलान को दोबारा इस मैच में खिलाया जा सकता है। सो अगर आप लेना चाहें तो ले सकते हैं जे मलान को। वही बात किया यहाँ से रिकल्टन का, तो रिकल्टन को जरूर अपनी टीम में रखिएगा, प्लेयर बहुत ही ज़बरदस्त है, अच्छा परफॉर्मेंस भी करता है फ्रेंड। सो यहाँ से रिकल्टन को आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा। सेकेंड मैच में 169 रनों की उन्होंने बहुत अच्छी पारी खेली थी, काबिलियत है देखिए बड़ी पारी खेलने का, डोमेस्टिक क्रिकेट में भी अच्छा परफॉर्मेंस करके आ रहा है। सो रिकल्टन को आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा। और रीज़ा हेनरी का बात किया है तो फर्स्ट दो मैच में इन्होंने हाफ सेंचुरी मारा, लास्ट मैच में शुरुआत अच्छा मिला था लेकिन बड़ी पारी में कन्वर्ट नहीं कर पाए। लेकिन आपको ही पता है अभी इस वक्त देखा जाए साउथ अफ्रीका टीम में तो सबसे अगर एक्सपीरियंस प्लेयर अगर कोई है तो वो है रीज़ा हेनरिक, और परफॉर्मेंस भी देखिए ठीक ही ठाक रहा है। सो यहाँ से आर हेनरिक को आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा। जेड हमजा को अगर आप लेना चाहे तो ले सकते हैं, लेकिन पिछले मैच में फ्लॉप रहे हैं, लेकिन प्लेयर ज़बरदस्त है फ्रेंड, अगर आप ट्राई करना चाहें तो कर सकते हैं। टी ब्रून को जरूर अपनी टीम में रखिएगा, जिन्होंने फर्स्ट मैच में सेंचुरी मारा था, बड़ी पारी खेलने का क्षमता रखते हैं। सो ऐसे टी ब्रून को रख लीजिएगा। और पिछले मैच के इकलौते बल्लेबाज थे साउथ अफ्रीका ए टीम की तरफ से, जिन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया, साठ रनों की इन्होंने बहुत अच्छी पारी खेली। नंबर पाँच पे आके जॉर्जी, जॉर्जी को आप जरूर अपनी टीम में रखिए, बहुत ज़बरदस्त प्लेयर है। और मुथु सामी का बात किया तो पिछले मैच में मुथु सामी को भी बैठा दिया गया, आप देख लीजिए सेकेंड मैच में चार विकेट इसने लिया था और मुथु सामी को इस मैच में रेस्ट करा दिया गया। साउथ अफ्रीका को लगा कि अगर अपने मेन प्लेयर को रेस्ट करा देंगे फिर भी हम मैच विन कर लेंगे, तो जिम्बाब्वे का टीम देखिए हल्के में लेने वाली टीम नहीं है। जिम्बाब्वे की टीम मतलब एक वक्त पे ऐसी टीम थी जो अच्छे अच्छे टीम को पानी पिला देती थी फ्रेंड, बहुत बुरी तरह से हरा देती थी। और अभी देखिए उतना कुछ खास सिचुएशन नहीं है जिम्बाब्वे का, लेकिन अभी भी जिम्बाब्वे को हल्के में लेना बहुत बड़ी भूल है, जैसे कि पिछले मैच में हमें देखने को मिला ही है। पिछले मैच में साउथ अफ्रीका टीम जिम्बाब्वे को टीम को हल्के में ली और अपने दो मेन प्लेयर जो थे जिन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया था उसको रेस्ट करा दी, जिस वजह से पिछले मैच में साउथ अफ्रीका टीम हार भी गई बुरी तरह से। सो इस मैच में मुझे नहीं लगता है कि पिछले मैच की तरह साउथ अफ्रीका टीम गलती करेगी और हो सकता है इस मैच में आपको मुत्थुसामी खेलते हुए दिखाई दे देंगे। सो अगर आप मुत्थुसामी को लेना चाहे तो ले सकते हैं। बात किया जाए यहाँ से डी प्रीटोरियस का, तो डी प्रीटोरियस को जरूर अपनी टीम में रखिएगा। लास्ट मैच उतना कुछ खास नहीं रहा, लेकिन उससे पहले देखिए इन्होंने पाँच विकेट निकाला है, बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मेंस रहा है। सो यहाँ से डी प्रीटोरियस को जरूर अपनी टीम में रखिएगा। और ए फेलुकवायो को छोड़ दीजिए, मैंने पिछले वीडियो में ही आपको बोला था कि ए फेलुकवायो ड्रॉप किए जाने वाले, यानी कि रेस्ट दिए जाने वाले, और पिछले मैच में नहीं खेले थे ए फेलुकवायो। रीज़न ये था कि परफॉर्मेंस इनका उतना कुछ खास रहा नहीं था, इसी वजह से इनको पिछले मैच में बैठाया गया। और एस मगला के बारे में भी मैंने आपको बोला ही था कि एस मगला भी नहीं खेलने वाला है, क्योंकि इसका परफॉर्मेंस उतना कुछ खास नहीं रहा था, इसी वजह से एस मगला कोई पिछले मैच में नहीं खिलाया गया। जी स्टूरमैन का बात किया तो इनको पता नहीं क्यों बैठाया गया पिछले मैच में, इनको भी रेस्ट दिया गया, लेकिन मे भी हो सकता है ये वापसी इस मैच में कर सकते हैं। लूथो सिपमला तो हंड्रेड परसेंट खेलेंगे, बहुत अच्छे फॉर्म में भी है, पिछले मैच के स्टार प्लेयर भी है और अब तक टोटल मतलब छः विकेट ले चुके हैं तीन मैच खेलकर। और पिछले मैच में सिपमला ने बैटिंग भी बहुत अच्छा किया था फ्रेंड्स, तो यहाँ से सिपमला को आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा। केसिल का बात किया तो केसिल को छोड़ सकते हैं, केसिल के जगह पे इस मैच में आपको जे मलान खेलते हुए दिखाई दे देंगे। और डब्लू लुबे का बात किया तो डब्लू लुबे ने बैटिंग तो अच्छा किया, लेकिन बॉलिंग कुछ खास नहीं कर पाए फ्रेंड, लेकिन फिर भी मुझे लगता है आपको ये खेलते हुए दिखाई दे देंगे। बॉलिंग मतलब देखिए उतना भी ख़राब नहीं रहा था, भले ही विकेट ना मिला हो, लेकिन रन इन्होंने बहुत बचाया हुआ है। सो डब्लू लुबे को अगर ट्राई करना चाहे तो अगर दो तीन टीम बना रहे तो एक टीम में आप ट्राई कर सकते हैं। जूनियर डाला पिछले मैच का हमारा तुरुप का इक्का रहा फ्रेंड। पिछले मैच में जूनियर डाला को बहुत कम ही लोगों ने अपनी टीम में रखा था, लेकिन मैंने फिर भी जूनियर डाला को अपनी टीम में रखा। टॉस के बाद मैं आपको TELEGRAM पे बताया था, क्योंकि हमारे टीम से दो प्लेयर मिस थे, एक जे मलान मिस था और जे मलान के जगह पे हमने हमजा को पिछले मैच में अपनी टीम में रखा था, TELEGRAM पे मैंने आपको बताया था। और एक प्लेयर था मुथुसामी, मुथुसामी भी मिस किया गया था पिछले मैच में, ड्रॉप किया गया था। तो मुथुसामी के जगह पे मैंने आपको बोला था जूनियर डाला को अपनी टीम में रख लीजिएगा, और जूनियर डाला हमारी टीम में था। और आप देख सकते हैं इन्होंने पैंतालीस रन बैटिंग में नौ नंबर पर आके पैंतालीस रन बनाया, साथ ही साथ एक इंपॉर्टेंट विकेट भी लिया। सो पिछले मैच का तुरुप का इक्का जूनियर डाला ही रहा था हमारी टीम में, और इस मैच में भी आपको जूनियर डाला हंड्रेड परसेंट खेलते हुए दिखाई दे देगा। सो यहाँ से डाला को आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा।
और डूपा विलन में भी इस मैच में ड्रॉप किया जा सकता है। रीज़न ये है कि मुथुसामी इस मैच में खेलेगा, क्योंकि साउथ अफ्रीका को अगर इस मैच में मतलब जीतना है तो मुत्तुसामी और जे मलान को खिलाना ही पड़ेगा। सो इस वजह से मुझे लगता है डूपा विलन को बैठना पड़ेगा और मुत्थुसामी इस मैच में खेलने वाला है। सो डूपा विलन को गलती से भी अपनी टीम में मत रखिएगा। अब बात कर लेते हैं pitch report की। उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगा फ्रेंड कि यहाँ तक आपने वीडियो को देख लिया है और अभी तक यार आपने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, क्योंकि आपके एक लाइक और एक सब्सक्राइब से फ्रेंड हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है और आपका लाइक और सब्सक्राइब करना ही हमारे मेहनत का फल होता है। सो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए अगर अभी तक नहीं किए हैं तो। आइए अब बात कर लेते हैं आज से pitch report की। तो देखिए ये मैच भी हरारे में ही होने वाला है, जैसा कि पिछला तीनों ही मैच हरारे में हुआ है और बैटिंग फ्रेंडली पिच देखने को मिला है। और आपको हाईएस्ट स्कोर यहाँ पे सिर्फ 226 रन देखने को मिल रहा होगा, क्योंकि साउथ अफ्रीका ए टीम पहले बैटिंग की थी और जो मेन प्लेयर नहीं खेले थे इस वजह से बहुत जल्दी मतलब चार पाँच विकेट गंवा दी थी साउथ अफ्रीका टीम ने, फिर भी जॉर्जी ने आके संभाल दिया और यहाँ पे 226 रन ही बना पाई फ्रेंड। और लेकिन मैं आपको बता दूँ पिच बैटिंग के लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि इसी पिच पे जिम्बाब्वे की टीम ने 170 रन बनाया सिर्फ चार विकेट गंवा कर, वो भी बहुत कम ही ओवर में। सो पिच देखिए बैटिंग के लिए बहुत अच्छा है। फर्स्ट दो मैच में 300 प्लस स्कोर भी इस पिच पे बना हुआ है। सो पिच बैटिंग के लिए बहुत अच्छा है। वही बात किया जाए बॉलिंग का, तो पिछले मैच में आप देख सकते हैं तेरह विकेट गिरा था टोटल, जिसमें से दस विकेट फास्ट बॉलर ने लिया था और सिर्फ दो विकेट स्पिनर ने लिया था। तो यहाँ पे भी आप कंपेरिजन कर सकते हैं कि स्पिनर के मुकाबले फास्ट बॉलर को ज़्यादा विकेट मिल रहा है और अभी तक पिछले तीनों ही मैच से यही देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे फास्ट बॉलर को ज़्यादा विकेट मिलता है और बैटिंग फ्रेंडली पिच देखने को मिलता है। सो देखिए इन्हीं सब बातों को ध्यान में रखते हुए आज का हमने Dream 11 Team तैयार किया हुआ है। तो आइए अब डायरेक्ट Dream 11 Team देख लेते हैं। तो यहाँ से बात किया जाए विकेट कीपर में, तो देखिए मुटुम्बामी तो नहीं खेलने वाला है और केसिल के जगह पे इस मैच में आपको मलान खेलते हुए दिखाई देंगे। सो केसिल को भी लेकर कोई फ़ायदा नहीं है। तो विकेट कीपर में हमारे पास सिर्फ एक ही ऑप्शन बचता है रिकल्टन का। सो रिकल्टन को आप जरूर अपनी टीम में रखें। बात करते हैं यहाँ से बैटिंग का, तो बैटिंग में रीजा हेनरी को रख लीजिए, बहुत अच्छे फॉर्म में है। और देखिए जे मलान का अभी भी मैं कन्फर्म नहीं मान पा रहा हूँ, इसी वजह से फिलहाल के लिए जे मलान को नहीं रख रहे। लेकिन अगर टॉस के बाद हमें पता चलता है कि जे मलान इस मैच में खेलने वाला है तो जे मलान को हम लोग जरूर अपनी टीम में रखेंगे और किस प्लेयर के जगह पर रखेंगे ये चीज़ हम आपको टॉस के बाद TELEGRAM पे बता देंगे। सो अगर अभी तक TELEGRAM पे ज्वाइन नहीं हुए तो ज्वाइन हो सकते हैं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, लेकिन ये वीडियो एंड होने के बाद आप TELEGRAM पे ज्वाइन होइएगा। तो फिलहाल के लिए हम लोग मलान को छोड़ते हैं, लेकिन टॉस के बाद जरूर अपनी टीम में रखेंगे अगर मलान इस मैच में खेलेंगे।
यहाँ से टीम मुसाकंडा नहीं खेलने वाला है, छोड़ दीजिएगा। आर कैया का बात किया तो ये खेलते हुए दिखाई दे देगा, लेकिन लेकर कोई फ़ायदा नहीं है, कुछ खास प्लेयर नहीं है। और यहाँ से देखिए जेड हमजा को अगर आप दो तीन टीम बना रहे तो एक टीम में आप रख सकते हैं। टीम मारुमन्नी को जरूर अपनी टीम में रखें, बैटिंग बहुत अच्छा कर रहे हैं, साथ ही साथ विकेट कीपिंग भी करेंगे तो पॉइंट विकेट कीपिंग में भी कैच करके आपको दिला सकते हैं। तो यहाँ से टीम मारुमन्नी को जरूर अपनी टीम में रखें, टीम मारुमा नहीं खेलेगा। और टी डी ब्रून आपको हंड्रेड परसेंट खेलते हुए दिखाई दे देगा, बहुत अच्छे फॉर्म में भी है, फर्स्ट मैच में सेंचुरी भी करके आ रहा है। तो यहाँ से टी डी ब्रून को जरूर अपनी टीम में रखें। बी चारी को छोड़ सकते हैं, बी चारी कुछ खास प्लेयर नहीं है। नैन हुंजी नहीं खेलेगा। और यहाँ से जॉर्जी जो पिछले मैच का स्टार प्लेयर रहा है, साठ रन की पारी खेल कर आ रहा है और इकलौता बल्लेबाज था जिन्होंने पिछले मैच में अच्छा परफॉर्मेंस किया साउथ अफ्रीका टीम की तरफ से। सो यहाँ से जॉर्जी को आप जरूर अपनी टीम में रखें। और एम सुम्बा का बात किया जाए तो अगर दो तीन टीम बना रहे तो एक टीम में एम सुम्बा को भी ट्राई कर सकते हैं। और यहाँ से नैन गनी को छोड़ दीजिएगा। बात करते हैं यहाँ से ऑलराउंडर की, तो ऑलराउंडर में चिभाबा को आप जरूर अपनी टीम में रखें, बहुत अच्छे फॉर्म में पिछले मैच में 80 प्लस स्कोर करके आ रहा है। वही बात किया जाए डी प्रिटोरियस का, तो लास्ट मैच तो उतना कुछ खास नहीं रहा, लेकिन आपको ही पता है डी प्रिटोरियस एक बहुत अच्छा ऑलराउंडर है और बॉलिंग बहुत अच्छा करता है। पिछले तीन मैच में पाँच विकेट ले भी चुका है, साथ ही साथ प्रिटोरियस बैटिंग भी कर सकता है फ्रेंड्स। तो यहाँ से प्रिटोरियस को जरूर अपनी टीम में रखिएगा। और आर बर्ल का बात किया जाए तो देखिए अगर आर बर्ल पूरी तरह से फिट होते तो जरूर आपको खेलते हुए दिखाई देते। पिछले तीन मैच में से एक मैच में भी आर बर्ल को मौका नहीं मिला है। प्लेयर बहुत ज़बरदस्त है, जिम्बाब्वे टीम की तरफ से भी खेलता है। सो फिलहाल तो ये इंजर्ड चल रहे हैं, इस वजह से आर बर्ल नहीं खेलने वाले इस मैच में भी। एल जोंगवे आपको खेलते हुए दिखाई दे देगा, लेकिन मैं सजेस्ट करूंगा कि इन्हें आप छोड़ दीजिएगा क्योंकि परफॉर्मेंस बिल्कुल भी अच्छा अभी तक नहीं रहा है। डी मायर मतलब क्या ही बोले यार, बहुत ज़्यादा इसने इंप्रेस किया हुआ है, बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मेंस। फर्स्ट मैच में 96 रन, सेकेंड मैच में 70 रन और थर्ड मैच में बैटिंग अच्छा नहीं कर पाया तो बॉलिंग में तीन विकेट निकाल लिया। बहुत ज़बरदस्त प्लेयर है फ्रेंड। सो डी मायर को आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा, बहुत ज़बरदस्त बैटिंग कर रहा है, बॉलिंग भी अच्छा कर रहा है। एस मुथुसामी अगर इस मैच में खेलेगा तो हम जरूर अपनी टीम में रखेंगे और किस प्लेयर के जगह पर रखेंगे ये चीज़ हम आप लोगों को TELEGRAM पे टॉस के बाद बता देंगे। सो TELEGRAM पे जरूर ज्वाइन हो जाइएगा वीडियो के एंड होते ही। बात किया यहाँ से डब्लू लुबे का, तो देखिए डब्लू लुबे विकेट नहीं ले पा रहा है फ्रेंड, बॉलिंग अच्छा कर रहा है लेकिन इसको विकेट नहीं मिल रहा है। सो इसी वजह से फिलहाल डब्लू लुबे को नहीं लेंगे। और बात क्या बैटिंग ठीक ठाक करता है, अगर आप दो तीन टीम बना रहे हो और अगर आप थोड़ा रिस्की टीम बना रहे हो तो डब्लू लुबे को ट्राई कर सकते हैं। जी स्टूरमैन मुझे थोड़ा रिस्की लग रहा है, सो जी स्टूरमैन को छोड़ दीजिएगा। बी वैन नहीं खेलेगा। बात बात करते हैं बॉलिंग का, तो बॉलिंग में यहाँ से चटारा को जरूर अपनी टीम में रखे, बहुत अच्छे फॉर्म में। फेलुकवायो इस मैच में भी नहीं खेलने वाला है, सो फेलुकवायो को मत रखिएगा। मगला भी नहीं खेलेगा। नेयाची आपको खेलते हुए दिखाई दे देगा, अगर आप ट्राई करना चाहे तो कर सकते हैं। मुफुज्जा भी खेलते हुए दिखाई देगा, लेकिन इसका भी पिछले दो मैच से मुझे परफॉर्मेंस उतना कुछ खास नहीं लगा है, सो इसी वजह से मुफुज्जा को नहीं ले रहे हैं। जूनियर डाला ने पिछले मैच में बैटिंग बॉलिंग दोनों ही बहुत अच्छा किया है, सो जूनियर डाला को आप जरूर अपनी टीम में रखें।
एनडी लोबू को छोड़ दीजिएगा, चिबांगा नहीं खेलेगा, डूपा विलन के जगह पे मुथुसामी इस मैच में खेल सकता है। एल सिपमला आपको हंड्रेड परसेंट खेलते हुए दिखाई दे देगा, बहुत अच्छे फॉर्म में भी है। सो यहाँ से एल सिपमला को जरूर अपनी टीम में रखें। सी मोम्बा नहीं खेलेगा और यहाँ से एफ अकरम नहीं खेलेगा। अब बात कर लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन की। तो देखिए इस मैच में हमने डी मायर को कैप्टन बनाया हुआ, क्योंकि प्लेयर का मतलब परफॉर्मेंस बहुत अच्छा रहा है यार। फर्स्ट मैच में 96 रन, सेकेंड मैच में 70 रन, थर्ड मैच में तीन विकेट मैंने वाइस कैप्टन बनाया था, तीन विकेट इसने थर्ड मैच में भी लिया। अगर देखिए मैं डी मायर को कैप्टन बनाकर अगर इस मैच में हार भी जाता हूं तो मुझे बिल्कुल भी अफसोस नहीं होगा, क्योंकि देखिए इस प्लेयर ने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया, बहुत ज़्यादा मुझे इंप्रेस किया है फ्रेंड। इसी वजह से मैं डी मायर को कैप्टन बना रहा हूँ और अगर मैं इस मैच में हार भी जाता हूँ तो मुझे बिल्कुल भी अफसोस नहीं होगा। सो, मेरा कैप्टन तो डी मायर रहने वाला है और वाइस कैप्टन मैं यहाँ से रीज़ा हेनरी को बना रहा हूँ, क्योंकि रीज़ा हेनरी का परफॉर्मेंस भी देखिए अच्छा रहा है, पिछले दो मैच में दो बार हाफ सेंचुरी कर चुका है और सबसे एक्सपीरियंस प्लेयर है, साथ ही साथ कुछ ओवर बॉलिंग भी कर लेता है। सो इसी वजह से मैं रीज़ा हेनरी को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। इसके अलावा आप चाहे तो किसी और को भी कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो, जैसे कि देखिए पहले टीम में तो आप डी मायर को ही कैप्टन बना दीजिए, वाइस कैप्टन आर हेनरी को बना दीजिए। सेकेंड टीम आप बना रहे हैं तो सेकेंड टीम में आप आर हेनरी को कैप्टन बना दीजिएगा और वाइस कैप्टन डी मायर को बना दीजिएगा। थर्ड टीम में आप यहाँ से रिकल्टन को कैप्टन बना दीजिएगा और वाइस कैप्टन चिबाबा को बना दीजिएगा। फोर्थ टीम अगर आप बना रहे तो वहाँ पे मारूमन्नी को कैप्टन बना सकते हैं और वाइस कैप्टन यहाँ से बॉलर में किसी को बना सकते हैं, जैसे कि यहाँ से डी प्रीटोरियस को बना सकते हैं अगर आप थोड़ा रिस्की टीम बना रहे तो। सो इस तरीका से कैप्टन वाइस कैप्टन चेंज करके भी आप चार पांच टीम बना सकते हो। साथ ही साथ कुछ प्लेयर भी अगर आप चेंज करना चाहे तो चेंज कर सकते हो, जैसे कि यहाँ पे डब्लू लुबे एक अच्छा प्लेयर है, इसको ट्राई करना चाहे तो कर सकते हो। फिर यहाँ से बॉलर में नियाची एक अच्छा बॉलर है, नियाची बॉलिंग अच्छा करता है, ये नियाची को अगर आप ट्राई करना चाहे तो कर सकते हो। सो, देखिए फ़िलहाल के लिए तो यही हमारी फाइनल Dream 11 टीम रहेगी। अगर बाई चांस देखिए मैच से पहले इस टीम में मुझे कोई भी चेंजेस करना होगा तो मैं जो भी चेंजेस करूंगा आप लोगों को TELEGRAM पे बता दूंगा। सो, अगर अभी तक आप मेरे TELEGRAM पे ज्वाइन नहीं हुए तो ज्वाइन हो सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको TELEGRAM का लिंक मिल जाएगा और लिंक पे क्लिक करके आप लोग ज़रूर ज्वाइन हो जाइएगा। लिंक पे क्लिक करने के बाद भी अगर कोई दिक्कत होता है ज्वाइन होने में तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर दीजिएगा, मैं आपको इंस्टाग्राम पे बता दूंगा कि कैसे आपको TELEGRAM पे ज्वाइन होना है। सो इंस्टाग्राम का लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो इंस्टाग्राम पे भी आप मुझे मैसेज कर सकते हो। और अगर आपके मन में कोई भी डाउट लग रहा है तो आप कमेंट करके ज़रूर इस वीडियो के नीचे बता दीजिए, हम आपके कमेंट का रिप्लाई भी कर देंगे। साथ ही साथ आपको ये वीडियो कैसा लगा ये भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और देखिए जिसका कमेंट मुझे सबसे अच्छा लगेगा उसका कमेंट को हम हर्ट भी देंगे, साथ ही साथ उसका कमेंट को हम पिन भी कर देंगे ताकि कमेंट बॉक्स में उसका कमेंट सबसे पहले शो करे, मतलब दिखाई दे। सो आप लोग कमेंट भी ज़रूर कीजिएगा। सो फ्रेंड इस वीडियो को, और हाँ सबसे इंपॉर्टेंट बात, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा जो भी Dream 11 खेलते हो। सो इस वीडियो को इस यहीं पे एंड करते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।